में सारे बैयो गुड हो राम राम दोस्तो हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है दोस्तो आज हम आपके लिए लेके आए ऑएं जी के के महतक्रण परशन दोस्तो वीडियो को पूरा देखना अंत में आपके लिए मने कोश भी रखा है तो दोस्तो वीडियो को पूरा देखें अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट जरूर करें शेर करें तो दोस्तो देखते हैं पहला कोशचन हमारा है भारत का पैरिश किसे कहा जाता है दोस्तो बारत का पैरिस कहा जाता है जैपूर ओप्शन A आपका राइट अंसर दोस्तो बारत का पैरिस कहते है जैपूर को दूसरा कोशन है दोस्तो उमारा सत्यमेव जैते कहां से लिया गया है दोस्तो सत्यमेव जैते मुंड को पनिशद से लिया गया है बिल्कुल राइट अंसर है दोस्तो option B में आपका अगला question है दोस्तो भारत में सरवाधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है तो दोस्तो भारत में सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली भाषा है हिंडी option B ज्यान से देखना दोस्तो लाश्ट में एक वीज भी रखे गया है आपके लिए तो दोस्तो आगे चलते हैं हम Question Number 4 की तरफ दोस्तो आधुनिक यूग का तुलसी किसे कहा जाता है दोस्तो आधुनिक यूग का तुलसी मैथली सरन गुप्त को कहा जाता है आपका option number है A तो दोस्तो question number 5 की तरफ चलते हैं हम संस्कृत व्याक्रण का जनक किसे माना जाता है तो दोस्तो संस्कृत व्याक्रण का जनक माना जाता है पाननी को option C आपका option आएगा दोस्तो C संस्कृत व्याक्रण का जनक पाननी को माना जाता है तो दोस्तो आगे question की तरफ चलते हैं संसार का सबसे बड़ा महा काव्या है महा भारत आपका option A पे है दोस्तो संसार का सबसे बड़ा महा काव्या कौन सा है महा भारत आगे दोस्तो आगले question की तरफ चलते हैं दोस्तो question number 7 हिंदी विशय के लिए प्रथम ग्यान पीठ पुरुषकार किसे दिया गया दोस्तो को ध्यान से पढ़ें हिंदी विशय के लिए प्रथम ग्यान पीठ पुरुषकार किसे दिया गया तो दोस्तो ये दिया गया है सुमित्रा नंदन पंत को option आपका है D किसे दिया गया है दोस्तो सुमित्रा नंदन पंत को दोस्तो अगर आप question को बोल बोल कर पड़ोगे तो दोस्तो आपके question याद हो जाएंगे रट्टा मरने की जरूरत नहीं है तो दोस्तो आगे चलते हैं question number 8 की तरफ दोस्तो सबसे अधिक बार बजट किसने पेस किया सबसे अधिक बार बजट पेस किया है मुराजी देशाई ने नम्ность नमबर D है हमारा किसने किया है दोस्तो मुराजी देशाई ने तो दोस्तो अगे चलते हैं question number 9 की तरफ भारत के राष्ट्रिय चिन को भारत सिरकार ने कब अपनाया दोस्तों यहाँ पर थोड़ा गलती हो गई भारत के राष्ट्रिय चिन चीन की जंगा चीन आएगा दोस्तों भारत के राष्ट्रिय चीन को भारत सिरकार ने कब अपनाया दोस्तो ये अपनाया था 26 जनवरी 1950 आपका option नमबर A राइट है भारत के देखे दोस्तो कोश्चन दुबारा से थोड़ा ध्यान से पढ़ते हैं भारत के राष्ट्रिय चिन को भारत सिरकार ने कब अपनाया तो दोस्तो ये अपनाया था 26 जनवरी 1950 को दोस्तो आगे चलते हम तो दोस्तो कोश्चन नमबर 10 भारत का सेक्सपियर किसे कहा जाता है दोस्तो भारत का सेक्सपियर कहा जाता है कालिदास को option नमबर B आपका कहा आएगा option नमबर B तो दोस्तो भारत का सेक्सपियर किसे कहते हैं कालिदास को दोस्तो भारत का सेक्सपिर किसे कहते हैं कालिदास को कालिदास को भारत का सेक्सपिर कहा जाता है तो दोस्तो यह थे आपके 10 कोश्चन आगे दो कोश्चन आमने आपके लिए क्विज रखे हैं कोश्चन नंबर 11 ध्यान से पड़ो दोस्तो इसको कोश्चन नंबर 11 को हिंदी विशय के लिए प्रथम ग्यानपीट पुरुषकार किसे दिया गया दोस्तों पहला है ए उप्षन में है नागारजुन बी में है सुमित्रा नंदन पंत सी में है महादेवी वर्मा और उप्षन डी है मुनसी प्रेम चंद तो दोस्तों इसका जो अंसर होगा ए बी सी डी में से जो भी आपको अच्छा लगे कोमेंट में बताना दोस्तों कोमेंट करना दोस्तों कोमेंट करके आप बताओगे हिंदी विशय के लिए प्रथम ग्यानपीट पुरुषकार किसे दिया गया दोस्तों कोमेंट करके बताना है आगे चलते हैं दोस्तों नमबर बारा है संसार का सबसे बड़ा महा काव्य दोस्तों संसार का सबसे बड़ा महा काव्य कौन सा है option A है दोस्तों रमायन, option B है दोस्तों सिसु पालवद, option C है दोस्तों रगुवन्स और option D है दोस्तों महा भारत, ये question का answer भी आपको comment box में देना है दोस्तो संसार का सबसे बड़ा महा काव्य है अब हमने पिछे अभी इन दस कोश्चनों में पढ़ा है अभी अभी दोस्तो कुमेंट करके हम बताएंगे इसका अंसर क्या है कुमेंट में बताना ठीक say दोस्तो थैंक्यू आपके लिए ऐसे ही question ऐसे ही quiz हम लेके आते रहेंगे वीडियो अच्छी लगी हो तो like करें, share करें, comment करें जै हिन दोस्तों, जै हिन जै भारत